तो दोस्तो के सवाप सभी मेरी यूटूब चैनल में दोस्तो आप सभी का अर्दी सवाथ करते हूं आज मैं चंबल रिवर्फरंट पर जहाँ पर लगबग 90% काम पूरा हो चुका और अभी मैं यहां पर खड़ा हूं जहाँ राजस्थान की संस्कृत ही दिखाए गई और मै दिखाए गया आप देख सकते हैं यहां पर जो यह लगाए गया है ऐसे आगे की तरब जो है राजस्थान की संस्कृति है और जो फेमस फेमस चीजह है और बनाए गई है चले आगे चलते हूं देखते है तो दोस्तों जोदपूर के महरानगड के लिए के फरंट यू के ब गई है और आगे की तरफ चलते हैं आगे की तरफ देखते हैं आगे की तरफ यहां पर राजस्थान की जो प्रमुक शहर है उनकी जो फेमस फेमस इमारते हैं वो बनाए गई है यहां पर और आगे की तरफ यहां पर देखेंगे तो जैसल मेर बिल्डिंग बनाए गई है आ इप त्रेंट ये और आगे की तरफ चलते हैं देखते हैं कre तो दोस्थों आगे की तरफ चलते हैं तो यहां देख सकते हैं जो राजथन की जिसੁ हमर फैमस प्राह्मा वंदिर का जो मेन फ्रॉंत है वो में यह बनाया है इसी कुछ आगे की तरफ चलते हैं तो दोस्तों आप देशごраш לפ चलते हैं इतों आगे-परीज फैले से अपिछ्व हांदर जो है यसे ब्रीज महल ढ отвला जाता है यहाँ पर जो है वह इसी प्रकार बन divers और आगे की तरफ चलते और यह आगे तरफ चलने के बाद हम देखते हैं यहां पर कि मंदीर का जो शेप दिया गया आगे देखते हैं क्या बन रहा है तो दोस्तों देख सकते हैं यहां पर मंदिर का बना हुआ इसकी कुछ डिटेल यहां पर नहीं दी गई तो आगे तरफ चलते हैं और देखते हैं आगे भी कुछ चीजे बनी हुई है और काम जो है वो बहुत काफी देजी से चल रहा है यहां पर जो की 90% तो लगवाग पूरा हो चुका है जो राजस्थान के बुंदी शेहर का जो किला है उसका यहां पर हडोधी गेट बनाया गया उसका यहां पर जो शेप दिया गया तो दोस्तों देख सकते हैं यहां पर सेल्फी पॉइंट आप इसे बोल सकते हूं यहां से काफी शांदर जो ना जा रहा होगा अभी तो यह बन रहा है इसलिए अभी देखने में इतना पता नहीं लगता जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो आपको जो नीचे का हिस्ता अब भी दिखाते हैं मजधू लगे हुएं करते हैं यहां तो दोस्तों देख सकते हैं यहां पर जो है वह की इसको लगाय जाएगा आपर जो मेहनत की जारी काफी रात दिन मजदूर लगे हुगा है काफी मेहनत करते हैं और यहां देख सकते हैं बड़ी-बड़ी क्रेन के सारे इसको वहां पर लगाए जाएगा सामने की तरफ लेकि शॉपल देख सकते हैं पर इसको यहां पर लगाए जाएगा जो सुमस्दूर और क्रेन की सरहता से यहां पर लगाए जा रहा है इसका मुझ जो है इस पर लगाए जाएगा